Hello friends, good morning and welcome to our YouTube channel. और फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ ट्वेंटी सेकेंड ऑफ दिसंबर 2021 के important current affairs. So friends, current affairs का सेशन स्टार्ट करने के पहले हमने जो लास्ट डे के करंट अफेयर्स को पढ़ा था उसका रिवीजन करते हैं, then हम स्टार्ट करेंगे आज के करंट अफेयर्स को। So friend, friend first question है यहाँ पे कि तमिल थाई वास्तु जो है उसे किस राज्य का राज्यगीत घोषित किया गया है? इसका आंसर होगा फ्रेंड तमिलनाडु जो राज्य है उसका राज्य गीत घोषित किया गया है तमिल थाई वास्तु को, और यह घोषित किया गया था फ्रेंड 17 दिसंबर 2021 को। और जो तमिल थाई वास्तु है ये एक प्रार्थना गीत है जो कि तमिल माँ की स्तुति में गाया जाता है और यह 55 सेकेंड का गीत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, नई पीढ़ी का जो परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल है जिसका नाम है अग्नि पी, इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किसने किया है? तो इसका आंसर होगा फ्रेंड डीआरडीओ के द्वारा इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है। और फ्रेंड जो डीआरडीओ है इसका फुल फॉर्म है defence research and development organisation, जिसका मुख्यालय है नई दिल्ली में और इसके अध्यक्ष हैं सतीश रेड्डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, software technology parks of India के नए महानिदेशक कौन बने हैं? इसका आंसर होगा फ्रेंड्स अरविंद कुमार जो हैं वो software technology parks of India के नए महानिदेशक बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, गोवा मुक्ति दिवस 2021 जो है वो कब मनाया गया है? तो फ्रेंड्स 19 दिसंबर को गोवा मुक्ति दिवस मनाया गया है। और फ्रेंड्स जो गोवा है इसकी स्थापना हुई थी 30 मई उन्नीस सौ सतासी को और इसकी राजधानी है पणजी। और यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं उनका नाम है प्रमोद सावंत जो कि बीजेपी पार्टी से हैं और गवर्नर है पी एस श्रीधरन पिल्लई और मुख्य न्यायाधीश हैं दीपांकर दत्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, sport journalist federation of India ने S J F I medal 2021 से किसे सम्मानित किया है? तो इसका आंसर होगा फ्रेंड्स सुनील गावस्कर को S J F I medal से सम्मानित किया गया है। और जो हमारे पूर्व भारतीय क्रिकेटर और क्रिकेट कमेंटेटर सुनील मनोहर गावस्कर हैं उन्हें गुवाहाटी असम में एस जे एफ आई वार्षिक आम बैठक में अपने प्रतिष्ठित S J F I medal से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, 16 दिसंबर 2021 को किस देश के जोमो सूप को यूनेस्को द्वारा अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल किया गया है? इसका आंसर होगा फ्रेंड्स हैती जो है उसे 16 दिसंबर 2021 को वहां के जोमो सूप को यूनेस्को द्वारा अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल किया गया है। और फ्रेंड जो हैती है यह उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित एक कंट्री है और इसकी कैपिटल है पोर्ट ऑ प्रिंस और इसकी करेंसी है हेशियन गौरेड और यहाँ के प्रधानमंत्री हैं एरियल हेनरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, लोकरंग उत्सव जो है 2021 उसका आयोजन कहाँ हुआ है? तो इसका आंसर होगा फ्रेंड जयपुर राजस्थान में लोकरंग उत्सव का आयोजन हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बुनियादी साक्षरता और संख्यात्मक सूचकांक 2021 में छोटे राज्यों की श्रेणी में कौन सा राज्य है जो शीर्ष पर रहा है? तो फ्रेंड्स केरल राज्य जो है वो शीर्ष पर रहा है और टॉप थ्री में जो राज्य हैं उनमें फर्स्ट पे है केरल, सेकंड पे है हिमाचल प्रदेश और थर्ड पे है पंजाब। और इसको जो जारी करता है वो है प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद के द्वारा इसको जारी किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इंडियाज एंशिएंट लीगेसी पुस्तक को किसने लिखा है? तो इसका आंसर फ्रेंड रेखा चौधरी जो हैं उन्होंने इंडियाज एंशिएंट लीगेसी पुस्तक को लिखा है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है सो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करिए। नाउ अब हम स्टार्ट करते हैं आज का अपना एक current affair. So first question है यहाँ पे, गैब्रियल बोरिक जो है वो किस देश के सबसे युवा राष्ट्रपति बने हैं? तो इसका आंसर होगा friends option number D, Chile के जो राष्ट्रपति बने हैं उनका नाम है गैब्रियल बोरिक और ये 35 साल के हैं जो कि चिली के राष्ट्रपति का पद इन्होंने संभाला है और ये सेबेस्टियन पिनेरा की जगह लेंगे। और फ्रेंड चिली जो है वो दक्षिण अमेरिका स्थित में एक देश है जिसकी राजधानी है सेंटियागो और यहाँ की करेंसी है पेसो और चिली के राष्ट्रपति जिनका नाम है Gabriel Boric. Friend top five राष्ट्रपति जिनकी नियुक्ति अभी रिसेंट में हुई है उसको देखते हैं। तो गाम्बिया जो है इसके राष्ट्रपति हैं अडामा बैरो, उज्बेकिस्तान राष्ट्रपति का नाम है शावकत मिर्जियोयेव, गिनी यहाँ के राष्ट्रपति हैं कर्नल मामाडी डोम्बिया और युगांडा के राष्ट्रपति का नाम है योवेरी मुसेवेनी और किर्गिस्तान जिसके राष्ट्रपति हैं सदीर जापारोव। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड, युवाओं को खेल गतिविधियों से जोड़ने के लिए सहाय नाम की एक योजना है, इसको किस राज्य की सरकार ने शुरू किया है? इसका आंसर होगा फ्रेंड झारखंड राज्य की जो राज्य सरकार है उसने सहाय नामक योजना को शुरू किया है। फ्रेंड सहाय जिसका फुल फॉर्म है sports action toward harnessing aspiration of youth और इसका जो झारखंड के जो नक्सल प्रभावित जिले हैं उसमें युवाओं को खेल गतिविधियों से जोड़कर रचनात्मक बदलाव की जो सोच है उसके साथ राज्य सरकार ने सहाय नाम की इस विशेष योजना की शुरुआत की है और इस योजना के तहत सरकार जो है दो से दस हजार रुपये तक का प्रोत्साहन राशि देने की घोषणा की है। फ्रेंड टॉप फाइव जो योजनाएं हैं इनमें फर्स्ट है हमारा दूध मूल्य प्रोत्साहन योजना, ये उत्तराखंड की है। बैक द वर्क योजना ये है राजस्थान की और श्रमिक मित्र योजना ये दिल्ली की है फ्रेंड्स और डेयरी सरकार योजना जो है ये है गुजरात की और मुख्यमंत्री राशन आपके द्वार योजना जो है ये है मध्य प्रदेश की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुंडई मोटर इंडिया लिमिटेड जो है इसके नए प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? इसका आंसर होगा friends option number C, Unsoo Kim जो है वो हुंडई मोटर इंडिया लिमिटेड के नए निदेशक बने हैं और ये सिन सेओब किम की जगह लेंगे। Friend H I M L जिसका फुल फॉर्म है हुंडई मोटर इंडिया लिमिटेड, इसकी स्थापना हुई थी 6 मई उन्नीस सौ छियानवे को। और फ्रेंड इससे इस क्वेश्चन टाइप से क्वेश्चन देखते हैं। तो इसमें फर्स्ट पे है हमारा उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडी एंड सीईओ जिनका नाम है इत्रा डेविस, और रेटिंग एजेंसी आईसीआर के जो नए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं, इनका नाम है रामानाथ कृष्णन। और नेक्स्ट है फ्रेंड रेटिंग्स एजेंसी क्रिसिल के जो एमडी एंड सीईओ है वो है अमीश मेहता। और फ्रेंड्स आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के जो एमडी एंड सीईओ हैं उनका नाम है वी वैद्यनाथन। और फ्रेंड्स आईसीआईसीआई बैंक के जो एमडी एंड सीईओ हैं इनका नाम है संदीप बख्शी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पे कि उत्तराखंड राज्य के जो नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं उनका नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स यहाँ पे option number C Rishabh Pant जो है वो उत्तराखंड राज्य के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। और फ्रेंड जो ऋषभ पंत है वो टीम इंडिया के विकेट कीपर और बल्लेबाज है। फ्रेंड उत्तराखंड के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। तो इसकी स्थापना हुई थी 9 नवंबर 2000 को और इसकी राजधानी है देहरादून गैरसैंण और मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी, गवर्नर हैं गुरमीत सिंह, मुख्य न्यायाधीश हैं राघवेंद्र सिंह चौहान। फ्रेंड उड़ीसा के जो पड़ोसी राज्य हैं दो हैं, जिसमें फर्स्ट है हमारा हिमाचल प्रदेश, सेकंड पे है उत्तर प्रदेश, और पड़ोसी देश भी दो हैं, तो फर्स्ट है तिब्बत और सेकंड पे है नेपाल। फिर उत्तराखंड की जो लोकसभा सीटों की संख्या है वो है पाँच, राज्यसभा सीटों की संख्या है तीन और विधानसभा सीटों की संख्या है सेवेंटी वन। फ्रेंड उत्तराखंड में कुछ प्रमुख झीलें हैं उनको देखते हैं। तो नैनीताल झील, डोडीताल झील, भीमताल झील, सात ताल झील, राकस ताल झील, माला ताल झील, देवताल झील, खुरपा ताल झील, झिलमिल ताल झील, द्रोण सागर झील, गिरिताल झील, श्यामालाल ताल झील, रूपकुंड झील, सतताले झील, नौकुचिया झील, गौरी कुंड झील, नंदी कुंड झील, सुरपा ताल झील, ये सभी जो झीलें हैं वो उत्तराखंड की हैं। फ्रेंड उत्तराखंड में जो एक जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है जो कि भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है, इसकी स्थापना हुई थी 1936 को और इसका जो नया नाम है वो किया गया है रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान। फिर नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान, गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान और फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, गोविंद पशु विहार राष्ट्रीय उद्यान, जो ये सभी उत्तराखंड के प्रमुख नेशनल पार्क हैं। और फ्रेंड जो हमारे भारत का सबसे ऊंचा बांध है जिसका नाम है टिहरी बांध, ये भी उत्तराखंड में स्थित है और ये भागीरथी नदी पर स्थित है। और उत्तराखंड में जो नदी निकलती है गंगा नदी, वो गंगोत्री से निकलती है और यमुना यमुनोत्री से निकली है, ये दोनों भी उत्तराखंड में ही है। फिर नंदा देवी पर्वत उत्तराखंड में स्थित है। और फ्रेंड्स एक आंदोलन हुआ था जिसका नाम है चिपको आंदोलन, जो कि पेड़ों को काटने से बचाने के लिए किया गया था, ये उत्तराखंड राज्य में हुआ था। फ्रेंड टॉप फाइव जो ब्रांड एम्बेसडर अभी रिसेंट में अपॉइंट किए गए हैं उनको देखते हैं। तो डिज्नी बायजूस के अर्ली लर्न ऐप का जो वैश्विक ब्रांड एम्बेसडर है उनका नाम है नीरज चोपड़ा।
भारतीय मोबाइल एक्सेसरीज निर्माण ब्रांड जिसका नाम है यूनिक्स, इसके ब्रांड एम्बेसडर जसप्रीत बुमराह। और फ्रेंड्स किड्स फुटवियर ब्रांड जो प्लेटो है, इसके brand ambassador Rahul Dravid. Friends online gaming platform My Eleven Circle के ब्रांड एम्बेसडर मोहम्मद सिराज। और स्पोर्ट्स वियर ब्रांड जिसका नाम है एडिडास, इसके वैश्विक brand ambassador Deepika Padukone. Next question है फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय मानव एकजुटता दिवस कब मनाया गया है? इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, 20 दिसंबर को जो अंतर्राष्ट्रीय मानव एकजुटता दिवस है वो मनाया गया है। और इसको मनाने का उद्देश्य है यह है कि विविधता में एकता के महत्व को समझाना। फ्रेंड टॉप फाइव जो दिवस रहे हैं उनको देखते हैं। तो फर्स्ट पे रहा है अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस जो कि 15 दिसंबर को मनाया गया है। सेकंड पे है राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस जो कि 14 दिसंबर को मनाया गया है और इसकी थीम थी फ्रेंड्स आज़ादी का अमृत महोत्सव ऊर्जा कुशल भारत। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस जो है 2021 वो मनाया गया है 11 दिसंबर को और इसकी थीम रही है अस्थायी पर्वतीय पर्यटन। नेक्स्ट है मानवाधिकार दिवस 2021 जो है वो मनाया गया है 10 दिसंबर को और इसकी थीम थी असमानता को कम करना और मानव अधिकारों को आगे बढ़ाना। नेक्स्ट है विश्व मृदा दिवस 2021 जो है ये मनाया गया था 5 दिसंबर को और इसकी थीम रही थी halt soil salinization enhance soil production. Next question है फ्रेंड्स यहाँ पे लद्दाख में कहाँ पर पहले रेडियो सेवा की शुरुआत हुई है? तो इसका आंसर होगा friends option number B, Leh में इसकी सेवा की शुरुआत हुई है और लेह एवं कारगिल में इस सेवा की जो फ्रीक्वेंसी है वो 91.1 एफएम। फ्रेंड लद्दाख जो कि भारत का केंद्र शासित प्रदेश है और इसकी स्थापना हुई थी 31 अक्टूबर 2019 को और इसकी राजधानी है फ्रेंड्स लेह और कारगिल और यहाँ के उपराज्यपाल हैं राधा कृष्ण माथुर। मुख्य न्यायाधीश है पंकज मित्तल और प्रमुख झील है यहाँ की पैंगोंग झील। फ्रेंड यहाँ पे हवाई अड्डे हैं जिसमें इंपॉर्टेंट है कि कुशोक बकुला रिपोचे एयरपोर्ट जो है ये लद्दाख का है और क्षेत्रफल की दृष्टि से जो सबसे बड़ा यूटी है वो लद्दाख है। और फ्रेंड पाक अधिकृत कश्मीर को किसके साथ शामिल किया गया है? तो लद्दाख के साथ इसको शामिल किया गया है। फ्रेंड लद्दाख सरकार ने हिम तेंदुआ को केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख का राजकीय पशु और काली गर्दन वाली जो क्रेन है इसको राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पे बी बी डब्ल्यू एफ विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर होगा friends option number B, Kidambi Srikanth जो है वो बी डब्ल्यू एफ विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाले भारतीय पहले खिलाड़ी बने हैं। और ये जो फाइनल में इन्हें सिंगापुर के लॉ कीन ने 21-15 और 22-20 से हराया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय मधुमक्खी पालन महोत्सव 2021 जो है उसका आयोजन कहाँ हुआ है? तो इसका आंसर होगा friends option number B, Haldwani Uttarakhand में इसका आयोजन किया गया है। और इस महोत्सव का जो उद्देश्य है वो है कि मौन पालकों के उत्पादों को उचित पहचान दिलाते हुए अंतर्राष्ट्रीय प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराना है। और इस महोत्सव में फ्रेंड्स राज्य, प्रदेश, अंतर्राष्ट्रीय स्तर से प्रतिभागिता सुनिश्चित करने हेतु मौन एवं मौन उत्पादों हेतु प्रतियोगिता एवं तकनीकी सत्रों का आयोजन किया गया है। फ्रेंड टॉप फाइव जो महोत्सव हैं वो हैं कि वांचुआ महोत्सव ये असम में है, असम में मनाया जाता है। और सिंधु दर्शन महोत्सव ये लद्दाख में मनाया जाता है। केला महोत्सव फ्रेंड्स ये उत्तर प्रदेश का है। और काला नमक चावल महोत्सव जो है ये है उत्तर प्रदेश का। और गुड़ महोत्सव जो है 2021 वो है उत्तर प्रदेश का। नेक्स्ट क्वेश्चन है friend, the monk who transformed Uttar Pradesh, how Yogi Adityanath changed UP वाला भैया abuse to a badge of honour पुस्तक को किसने लिखा है? इसका राइट आंसर होगा friends option number B, Shantanu Gupta के द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, 2021 पैरालंपिक स्पोर्ट अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण का सम्मान किसने जीता है? इसका आंसर होगा friends option number D, Avani Lekhara जो है उन्होंने इस सम्मान को जीता है। भारतीय निशानबाज अवनी लेखरा जो हैं उन्होंने 2020 में टोक्यो पैरालंपिक में निशानेबाजी में भारत का पहला स्वर्ण पदक जीतकर इतिहास रचा था और इन्होंने 2021 के पैरालंपिक स्पोर्ट्स अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण का सम्मान दिया गया है। और इसका जो एकल संस्करण में दो पैरालंपिक पदक जीतने वाली ये पहली भारतीय महिला है। फ्रेंड्स आज का जो टेस्ट क्वेश्चन है वो है, भारत में सेमीकंडक्टर चिप्स की कमी को दूर करने के लिए केंद्र सरकार ने कितने करोड़ की योजना को मंजूरी दी है? फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा वो आप अपने कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करिएगा और आपको ये वीडियो कैसा लगा ये भी हमें बताइएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करिए। Thank you.